Spy family का पहला एपिसोड शुरू होता है जहां पर एक आदमी अपने वर्कर से पूछता है कि एम्बेसी पहुंचने में और कितना वक्त लगेगा, जिसका दूसरा आदमी जवाब देता है कि बीस मिनट्स। तब उसका बॉस उसे बोलता है कि आगे देखो, ब्रेक लगाओ। तब वो आदमी देखता है कि ब्रेक काम नहीं कर रहे हैं और उनकी कार हाईवे से नीचे गिरकर ब्लास्ट हो जाती है। तब हमें सीन दिखाया जाता है कुछ समय बाद का, जहाँ पर बहुत सारे लोग एक जगह पर बैठकर बात कर रहे होते हैं और तब वहाँ एक आदमी कहता है कि हमारे डिप्लोमेट की ऑस्ट्रेलिया में एक एक्सीडेंट की वजह से मौत हो गई है। हमारे यहाँ ये मानना है कि ये एक हत्या थी जो ईस्ट के राइट विंग पार्टी के लोगों ने करवाई है। वो लोग वेस्टलीज के खिलाफ एक वॉर प्लान कर रहे हैं, हमें हर कीमत पर उन्हें रोकना पड़ेगा। फिर वहां बैठा दूसरा आदमी कहता है कि हमें सब कुछ उस पर छोड़ देना चाहिए, हमारा सबसे स्किल्ड एजेंट ट्वाइलाइट। तब हमें सीन दिखाया जाता है जहां एक आदमी कहता है कि ये लो सारे प्रूफ की फॉरेन मिनिस्टर विग पहनता है, ये फिल्म भी ले लो प्रूफ के लिए। तब दूसरा आदमी कहता है कि ये तुमने बहुत अच्छा काम किया, मैं इसकी मदद से फॉरेन मिनिस्टर को नीचे ला सकता हूँ, मैं अगली बार के लिए भी तुम्हारे ही भरोसे हूँ। इतना कहकर वो आदमी वहां से चला जाता है। तब वही सेम शक्ल का आदमी उस आदमी के पीछे से कहता है कि तुमने जिस सामान का वादा किया वो दे दो, जो देखकर पहला आदमी बिल्कुल ही शॉक हो जाता है और कहता है कि पर मैंने अभी ही तो। फिर हमें दिखाया जाता है कि उस कार का सीन जो कार वो आदमी लेकर गया है। तब हमें बताया जाता है कि वो आदमी एक स्पाई था जिसका कोड नेम ट्वाइलाइट है। फिर वो आदमी दूसरे आदमी की शक्ल वाला मास्क निकालकर अपनी असली शक्ल में आ जाता है। जिस जमाने में सारे देशों को एक दूसरे के खिलाफ इंफॉर्मेशन चाहिए, उस बैटलफील्ड में ये आदमी रहा है सौ अलग अलग चेहरों का इस्तेमाल करके। फिर हमें शाम का सीन दिखाया जाता है जहां पर एक रेस्टोरेंट में एक लड़की बैठी है। एक लड़की बताती है कि मेरे डैड पूरे दिन बहुत परेशान थे क्योंकि उनकी विग वाली पिक्चर चोरी हो गई। इतनी सी बात पर भला कौन परेशान होता है, मैं उनकी ऐसे बिहेव करने से परेशान हो जाती हूँ, तुम सुन रहे हो ना रॉबर्ट। फिर हमें दिखाया जाता है ट्वाइलाइट जो रॉबर्ट के नेम से वहां बैठा होता है। फिर वहां पर एक प्रपोजल देखकर वो लड़की कहती है कि रॉबर्ट क्यों ना हम भी, उसके इतना बोलते ही ट्वाइलाइट बोलता है कि कैरन चलो अलग हो जाते हैं। ये सुनकर उस लड़की के होश उड़ जाते हैं। फिर ट्वाइलाइट कहता है कि तुमने आज तक कभी कोई स्मार्ट बात नहीं की। इतना बोलकर ट्वाइलाइट वहां से उठकर चला जाता है और वो लड़की वहां चिल्लाते रहती है कि रॉबर्ट रुक जाओ। फिर हमें सीन दिखाया जाता है ट्वाइलाइट का जहां वो कहता है कि मुझे माफ कर देना कैरन, पर अब मुझे तुम्हारा या तुम्हारे फादर का कोई यूज नहीं है और मेरा रॉबर्ट नाम का मास्क आज खत्म होता है। फिर ट्वाइलाइट कहता है कि शादी, खुशियां, मैं इन सब चीजों से तभी अलग हो गया था जिस दिन मैं एक स्पाई बना था। फिर हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पर ट्वाइलाइट एक बेंच पर एक आदमी के पास बैठा है और उससे न्यूज़पेपर एक्सचेंज कर लेता है। फिर वो देखता है कि उस न्यूज़पेपर पर एक कोड लिखा हुआ है। वो पहले बर्लिन की ट्रेन में बैठ जाता है और फिर कोड पढ़ता है जिसमें लिखा होता है गुड आफ्टरनून या गुड इवनिंग ट्वाइलाइट, तुमने अपने पिछले मिशन में काफी अच्छा काम किया, जिस वजह से मिनिस्टर बाल बाल बच गए, जिससे हमारे देश को बहुत फायदा होगा। अब तुम्हारा अगला मिशन, इस बार तुम्हारा निशाना नेशनल यूनियन पार्टी का चेयरमैन डोनोवान डेस्मोंड है। वो ईस्ट और वेस्ट के बीच की शांति के लिए काफी बड़ा खतरा है। तुम्हारा मिशन ये है कि तुम्हें उसके क्लोज रहना है और पता लगाना है कि वो क्या करना चाहता है, और उसके लिए पहले तुम शादी करोगे और एक बच्चा करोगे। ये बात सुनकर ट्वाइलाइट अपने मुंह से सारी कॉफी बाहर निकाल देता है जो न्यूज़पेपर पर गिर जाता है। तब ट्वाइलाइट मन में कहता है कि क्या जरा फिर से बोलना। तब वो आगे का कोड पढ़ता है जिसमें लिखा होता है कि देशमोंड अपनी शक्ल सिर्फ अपने बेटे के स्कूल में दिखाता है, जहां पर एक इवेंट में सारे पॉलिटिकल और बिजनेस लीडर्स मिलते हैं। अपने बच्चे का उस स्कूल में एडमिशन करवाओ और उनकी गैदरिंग में घुसो, क्योंकि डेडलाइन काफी कम है, तुम्हारे पास एडमिशन करवाने के लिए सिर्फ एक हफ्ता है। ये पढ़कर ट्वाइलाइट वो न्यूज़पेपर फाड़ देता है और चिल्लाता है कि मैं एक हफ्ता में बच्चा कैसे कर सकता हूँ। फिर ट्वाइलाइट आगे का कोड पढ़ता है जिसमें लिखा होता है ऑपरेशन स्ट्रिक्स। ये ऑपरेशन पूरे दुनिया में शांति की चाबी है। तुम सब लोग हीरोज हो जो अंधेरे में रहकर पूरी दुनिया की मदद करते हो। तुम्हें इन सब काम के लिए कोई मेडल नहीं मिलेगा और तुम्हारी इस मदद से बाकी सब लोगों को एक अच्छी जिंदगी मिलेगी। फिर ट्वाइलाइट कहता है कि तो ठीक है, ताकि बाकी लोग अच्छी जिंदगी जी सके मैं ये मिशन करूंगा। फिर हमें सीन दिखाया जाता है जहां पर ट्वाइलाइट अपना नया घर खरीद लेता है और हमें पता चलता है कि इस बार ट्वाइलाइट लॉयड फोर्जर के नाम से रह रहा है। फिर हमें दिखाया जाता है कि ट्वाइलाइट एक ऑर्फनेज में जाता है एक चाइल्ड अडॉप्ट करने के लिए। फिर ट्वाइलाइट कहता है कि मैं एक ऐसा बच्चा ढूंढ रहा हूँ जो पढ़ लिख सकता हो। फिर उस ऑर्फनेज का ओनर कहता है ये है आनिया, यहाँ की सबसे स्मार्ट लड़की, थोड़ी चुप रहती है पर बहुत अच्छी लड़की है। फिर ट्वाइलाइट सोचता है स्कूल में एंटर करने के लिए बच्चा कम से कम छह साल का होना चाहिए और ये लड़की चार से पाँच साल की लग रही है। तब आनिया कहती है कि मैं छह साल की ही हूँ। आनिया न्यूज़पेपर का एक क्रॉसवर्ड पजल को सॉल्व करने लगती है। तब ट्वाइलाइट सोचता है कि एक क्रॉसवर्ड पजल एक बच्चे के लिए काफी मुश्किल होगा, हालांकि मेरे लिए तो ये बाएं हाथ का खेल है। पहला आंसर है होमोस्टैसिस, दूसरा कैजुअल क्लोजर और नीचे है सिम्प्लेक्टोमॉर्फिज्म। फिर आनिया वो क्रॉसवर्ड सॉल्व कर देती है जिसे देखकर ट्वाइलाइट काफी शॉक हो जाता है और सोचता है कि ये तो काफी समझदार है, ये बिना किसी दिक्कत के एग्जाम क्लियर कर लेगी। फिर वो उस ऑर्फनेज के ओनर से कहता है कि मैं इसे ही लूंगा। तब आनिया अपने मन में सोचती है स्पाई मिशन, बहुत मजा आएगा। फिर हमें बताया जाता है कि लड़की एक टेलीपैथ है, सब्जेक्ट ज़ीरो ज़ीरो सेवन। ये लड़की लोगों के दिमाग पढ़ सकती है। ये लड़की एक ऑर्गेनाइजेशन के एक गलत एक्सपेरिमेंट की वजह से बनी थी, पर वो बाद में वहां से भाग गई थी। फिर हमें ट्वाइलाइट के घर का सीन दिखाया जाता है जहां पर ट्वाइलाइट आनिया से कहता है कि हमें ऐसा दिखाना है कि हम सालों से एक साथ रह रहे हैं। आनिया घर में घुसकर टीवी चालू करती है और एक एनिमे शो स्पाई वॉर्स लगाती है और कहती है कि मुझे ये काफी पसंद है। फिर ट्वाइलाइट और एनिया बाहर जाते हैं और टीवी में साइलेंस्ड पेट्रोल पिस्टल देखकर एनिया भी एक साइलेंस वाली पिस्टल मांगती है, जिसका ट्वाइलाइट जवाब देता है कि अगर वो दुकान में बेचते होंगे तो मैं वहां से तुम्हें दिला दूंगा। फिर आनिया बताती है कि उसे पीनट्स काफी पसंद है पर गाजर बिल्कुल भी नहीं। फिर आनिया दस के सिक्के से एक बेक बेकन खरीदने जाती है। तब ट्वाइलाइट कहता है कि तुम दस के सिक्के से ये नहीं खरीद सकती। तब ट्वाइलाइट सोचता है कि क्या ये उतनी स्मार्ट नहीं है, शायद इसने वो क्रॉसवर्ड तुक्के में सॉल्व कर लिया होगा, मुझे इसे बदल देना चाहिए। इतना सुनते ही आनिया रोने लगती है और कहती है कि मैं तो बस भाव तोल कर रही थी, प्लीज मुझे मत छोड़ो। फिर ट्वाइलाइट सोचता है कि अब मैं इसे चुप कैसे करवाऊं। फिर ट्वाइलाइट कहता है कि चुप हो जाओ, मैं तुम्हें पीनट्स दिलाऊंगा। फिर ट्वाइलाइट घर वापस जाकर काफी बुक्स पढ़ता है जिसमें बच्चों के साथ कैसे बर्ताव करते हैं उसके बारे में लिखा होता है। बुक्स पढ़ते पढ़ते ट्वाइलाइट सोचता है कि ये मिशन काफी मुश्किल है, पर वैसे भी इस मिशन के बाद एनिया को वापस उस ऑर्फनेज में छोड़ दूंगा। फिर अगले दिन ट्वाइलाइट जब एनिया को टेस्ट के लिए प्रिपेयर कर रहा होता है तब एनिया कहती है कि मुझे पढ़ना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और तब ट्वाइलाइट कहता है कि मुझे पता करना है कि तुम कितनी स्मार्ट हो, फिर तुम्हें टेस्ट के लिए तैयार भी करना है। तब अचानक से ट्वाइलाइट कहता है कि चलो छोड़ो, मैं बाहर जा रहा हूँ और मैं आज तुम्हें लेकर नहीं जाऊंगा। आनिया तभी ट्वाइलाइट के पीछे पीछे जाती है, लेकिन ट्वाइलाइट उसे ढूंढ लेता है और फिर ट्वाइलाइट रूम को बाहर से एक अलमारी लगाकर बंद कर देता है। फिर ट्वाइलाइट एक शॉप में जाता है जहां पर उसका एक भरोसे वाला आदमी उसे एप्लीकेशन फॉर्म, एग्जामिनेशन वाउचर और एंट्रेंस एग्जाम का क्वेश्चन पेपर एक इन्वेलप में डाल कर देता है। फिर हमें सीन दिखाया जाता है आनिया का, जहां पर वो बोर हो रही होती है। तभी उसे याद आता है जब ट्वाइलाइट सोच रहा होता है कि मुझे अपना सामान इससे दूर रखना होगा, मैं अपना सामान ब्रीफ केस में रख देता हूँ और पासवर्ड लगा देता हूँ सिक्स वन वन जीरो। एनिया को जैसे ही ये बात याद आती है वो ब्रीफ केस खोलती है जहां पर उसे एक रेडियो मिलता है जिससे एनिया ईस्ट के लोगों को मैसेज भेज देती है कि मैं ट्वाइलाइट हूँ, अगर मुझे पकड़ सकते हो तो पकड़ लो। तब वेस्ट के सारे लोग उस मैसेज को ट्रैक करके उसके पीछे लग जाते हैं। फिर जब ट्वाइलाइट घर आ जाता है तो उसे कुछ अजीब लगता है, वो काफी ध्यान से घर में घुसता है। तब थोड़ा आगे बढ़कर ट्वाइलाइट पर एक आदमी अटैक करता है जिसको डॉज करके ट्वाइलाइट उस पर अटैक कर देता है। फिर वो अंदर जाकर एनिया को ढूंढता है पर उसे कोई नहीं मिलता। फिर पीछे से ट्वाइलाइट पर एक आदमी अटैक करता है और सीन शिफ्ट हो जाता है जहां पर आनिया को रखा हुआ होता है। वहां एक आदमी दूसरे आदमी के मुंह को कवर करके लाता है और कहता है कि ये ट्वाइलाइट है। तब जब उस आदमी का कवर हटाया जाता है तो वो ट्वाइलाइट नहीं होता, बल्कि वो आदमी होता है जिसने ट्वाइलाइट पर हमला किया था और वो आदमी जो उसे यहाँ लाया था वो ट्वाइलाइट होता है और वो आनिया को वहां से लेकर भाग जाता है। फिर वो आनिया को बचाकर वापस आता है और मिनिस्टर के पीछे गन लेकर खड़ा होकर कहता है कि आज के बाद अगर तुम मेरे रास्ते में आते हो तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और वहां से चला जाता है। फिर ट्वाइलाइट आनिया को घर लेकर चला जाता है और एंट्रेंस एग्जाम्स होता है। और जब ट्वाइलाइट और आनिया वहाँ रिजल्ट देखने जाते हैं तब वहाँ पर आनिया का भी नाम होता है और आनिया रिटन टेस्ट क्लियर कर लेती है और एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। और इसी के साथ ये वीडियो भी, वीडियो अच्छी लगी हो तो ऐसी और भी वीडियोस है चैनल पर, आप उन वीडियोस को भी जाकर देख सकते हो।